किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हमारी गेहूँ 50 से लेकर 80 दिनों के बीच में हो जाए तो वो हमको कौन से तीन काम है जो कर लेने चाहिए, जिसकी वजह से हमारे गेहूँ का बम्पर उत्पादन हमको प्राप्त हो सके। तो बहुत ही अच्छी जानकारी आज की इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगी, इसीलिए आप इस वीडियो को कंटिन्यू लगातार पूरा जरूर देखना, लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। तो किसान भाइयों, जब हमारे गेहूं की फसल 50 से लेकर 80 दिनों के बीच में आती है तो उसकी गबोट वाली अवस्था भी यही होती है, बालियां निकलने वाली अवस्था भी इन्हीं दिनों के बीच में आती है। और अगर आपकी फसल 40-50 दिनों की है तो उसकी बढ़वार वाली अवस्था भी यही होती है। तो इसमें इन दिनों के बीच में हमको वो कौन-कौन से काम हैं जो समय पर पूरे कर लेने हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहला काम जो है वो तो आपको यहाँ पर ये करना है कि हमारे गेहूं की जो ग्रोथ है वो किसी भी प्रकार से रुकनी नहीं चाहिए। इसके लिए हमको क्या करना है कि ज़मीन से किसी भी प्रकार का कोई खाद नहीं डालना है। इससे क्या होता है कि लगातार मौसम खराब होने की वजह से लगातार आ, कुछ कुछ दिनों के अंतराल में अभी इस साल जो है बारिश आ रही है, तो इसकी वजह से अगर हम ज़मीन से कोई उर्वरक देंगे तो उतना अच्छा रिजल्ट हमको नहीं मिलेगा। इसके लिए हमको जीरो बावन चौंतीस जैसे या तेरह जीरो पैंतालीस जैसे उर्वरक जो स्प्रे के द्वारा मौसम साफ होने पर हमें अपनी फसल को देने चाहिए, जिससे कि उसमें किसी भी प्रकार का पीलापन ना रहे और उसकी ग्रोथ भी अच्छी रहे। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर एक फ़ोटो दिखाता हूँ। इस फोटो में आप देख पा रहे हो कि गेहूं की जो फसल है उसकी पत्तियां बहुत ही ज़्यादा कटी हुई हैं। तो इसके लिए आप जो है जो जीरो बावन चौंतीस या तेरह जीरो पैंतालीस जब आप स्प्रे कर रहे हो तो इसके साथ में आप जो है कीटनाशक का उपयोग भी करें। इसके लिए आप लेमड़ा साइलोथ्रिन ले सकते हैं या जो दूसरी दवाई आती है प्रोपेनोफास प्लस साइपरमेथ्रिन, उस वाली दवाई को ले सकते हो, लेकिन आपको स्प्रे जरूर कर देना है क्योंकि ये इल्ली के द्वारा काटी गई पत्तियां हैं जिससे कि हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो नुकसान से बचने के लिए स्प्रे साथ में ज़रूर कर लें। तीसरा जो काम आपको किसान भाइयों करना है वो यह करना है कि जब हमारे गेहूं की बालियां निकलना शुरू हो जाए, उसकी गबोट वाली अवस्था हो या 10-20% बालियां निकल जाए, उस टाइम पर अगर बारिश नहीं आई है और अगर हम पानी लगा रहे हैं तो पानी के साथ में अगर हम कैल्शियम नाइट्रेट, जिसको एनर्जी भी बोला जाता है, अगर इसका उपयोग करते हैं तो इससे हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इससे फ़ायदा ये मिलेगा कि एक तो हमारे गेहूं की बालियां तुरंत बाहर आ जाएगी, दूसरा फ़ायदा ये मिलेगा कि सभी बालियों की साइज अच्छी रहेगी, तीसरा फ़ायदा ये मिलेगा कि कैल्शियम होने की वजह से गेहूं के पौधे को मजबूती भी प्रदान होगी, जिससे कि जब गेहूं में दाना भराव होगा या पौधे पर वजन बढ़ेगा उस टाइम पर हमारा गेहूं ज़मीन पर गिरेगा नहीं। अगर हवा चलती है तो उसकी वजह से तो ये फ़ायदा भी हमको मिलेगा। तो तीसरा काम आप ये करें कि जब बालियां निकलते समय अगर आप अपनी फसल को पानी लगा रहे हो तो प्रति एकड़ लगभग 10 से 15 किलो कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग अपनी गेहूं की फसल में कर ले, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो ये तीन काम आप करें, ग्रोथ बढ़ाने के लिए एनपीके के प्रोडक्ट का उपयोग करें और इल्ली की दवाई का भी आप पूरा ध्यान रखिए, अगर पत्तियां कट रही हैं तो इल्लियों की दवाई भी डालें और तीसरा बालियां निकलते समय कैल्शियम नाइट्रेट का उपयोग करें। तो ये तीन काम आप करें, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।